हरिओम। आज गीता का तीसरा अध्याय, जहां पर भगवान अर्जुन को अनूठे तरीके से अब समझाने की कोशिश कर रहे हैं कि कर्म योग क्या है और पूरी सृष्टि में किस तरह से कर्म योग घट रहा है, किस तरह से कर्म योग ही है जो लगातार अनादि काल से सृष्टि में चल रहा है। भगवान कह रहे हैं, आज है अध्याय तीन और श्लोक नौ, नाइन। यज्ञ के भाव से किए जाने वाले कर्मों के अतिरिक्त संसार के सभी कर्म बंधन में डालते हैं। इसलिए हे कुंती पुत्र, तू अनासक्त होकर यज्ञ के निमित्त अपना कर्म कर। भगवान कह रहे हैं कि यज्ञ के भाव से किए जाने वाले कर्मों के अतिरिक्त संसार में जितने भी कर्म है सब बंधन में डालते हैं। असलियत में यज्ञ का भाव क्या है? भगवान यहां पर ये यज्ञ की बात जो कर रहे हैं उसको थोड़ा सा हम समझ लेते हैं। यज्ञ का मतलब होता है जहां पर मेरा स्वार्थ नहीं, आसक्ति नहीं, अहंकार नहीं। कर्म हो रहा है बिना अहंकार के हो रहा है। लेकिन अक्सर हम देखें तो हमारे सारे कर्म अहंकार के साथ होते हैं, स्वार्थ के साथ होते हैं, आसक्ति के होते हैं, इच्छा के होते हैं, कुछ चाहिए होते हैं। असलियत में हमारे जो कर्म हैं वो यज्ञ के नहीं होते। हमेशा यदि हम देखें तो किसी ना किसी रूप में वहां पर मेरी मैं खड़ी होती है। अपनी मैं के आधार पर जो कर्म किए जाते हैं वो यज्ञ नहीं कहलाते। क्योंकि वो यज्ञ नहीं है तो वो बांध लेंगे, वो सारे कर्म बांध ही लेते हैं। क्योंकि यज्ञ का भाव तो है नहीं। यज्ञ का भाव है कि मैं ही नहीं हूं, ये सब कुछ परमात्मा का है, परमात्मा से हो रहा है, मैं भी उसी से आया हूं, मेरे अंदर शक्ति भी उसी से ही है, मेरे सारे कर्म भी उसी के माध्यम से हो रहे हैं। मैं यहां पर एक्चुअली कुछ हूं नहीं, लेकिन मुझे ऐसा लगता है कि मैं बहुत कुछ हूं।
मैं कुछ बड़ी चीज हूं, मैं कुछ अलग हूं, मैं कुछ अनूठा हूं, मेरे से ही होगा, मैंने ही किया था, मैं ना करता तो कैसे होता, घर का पालन मैं करता हूं। ये मैं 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 हमारी सब जगह खड़ी रहती है और हमारे सारे कर्म बंध जाते हैं। हम उन्हीं कर्मों में बंध जाते हैं, वो बांधने वाले हो जाते हैं। क्योंकि कर्म जब हम अहंकार के भाव से करते हैं तो वह यज्ञ नहीं कहलाता। और अक्सर देखा जाए तो हम दान भी करते हैं तो अहंकार से करते हैं। हम कर रहे हैं परोपकार का काम कि परोपकार है और दान किया जा रहा है, लेकिन वहां कहीं ना कहीं किसी ना किसी रूप में अहंकार हमारे अंदर रहता ही है। परोपकार का काम भी हम बदले में कीर्ति के लिए करते हैं। तो वो एक दो चींटियां जा रही थी, दृष्टांत आता है, तो उस एक मकोड़े ने पूछ लिया, भाई कहाँ जा रहे हो? तो चींटियां बोली, अरे तुझे नहीं पता ना, वो आज न्यूज़पेपर में मैंने देखा है कि वो राजा का जो हाथी है वो घायल हो गया, अस्पताल में भर्ती है, उसे खून की जरूरत है, उसे खून देने जा रहे हैं। तो मकोड़े ने कहा, अरे तेरे खून से उसका क्या होगा, वो तो हाथी है। कहने लगे उसका मुझे नहीं पता, लेकिन कल को एक लिस्ट तो निकलेगी ना कि किस किस ने खून दिया था, तो हमारा नाम भी उस लिस्ट में होगा ना। तो हम भी ऐसे ही कुछ कर्म करते रहते हैं और देखते रहते हैं कि इसमें मेरा कहीं ना कहीं नाम हो जाए, कीर्ति हो जाए, कुछ ना कुछ लगातार मेरा जो स्वार्थ है वो सिद्ध होने लगे। तो इस तरह से जब हम कर्म करने लगते हैं तो हमारे स्वार्थ वहां पर जगे रहते हैं, और स्वार्थ जब वो जगे रहते हैं तो कभी भी हमारे कर्म यज्ञ के कर्म हो ही नहीं पाते। और यही होता है कि हमारे कर्म यज्ञ के कर्म नहीं होते और सारे कर्म बांध लेते हैं। लेकिन जब ये भाव प्रबल हो जाए कि सब कुछ सृष्टि में परमात्मा का है, परमात्मा से हो रहा है, यदि हम देखें, यदि हम दुनिया में ना भी हो तो क्या हमारे बिना ये दुनिया नहीं चलेगी? क्या मैंने कुछ इसमें विशेष कर दिया? यदि हम बैठ के अपना ही चिंतन मनन करें तो ऐसा क्या योगदान दिया है उस प्रकृति और उस ब्रह्मांड और उस सृष्टि के लिए हमने, उसके लिए क्या योगदान दिया है, तो पाएंगे कि शायद उसके लिए तो हमारा कोई योगदान है ही नहीं। हमने तो सब लिया ही लिया है, हमने दिया कहाँ है। लेकिन वो जो थोड़ा सा है उसमें भी हमारा अहम इतना बड़ा होता है, इतना बड़ा होता है कि वो सुकरात के पास एक राजा पहुंचे तो राजा पहुंचे तो सुकरात बैठे थे आराम से। अब राजा को थोड़ा सा अहंकार हो गया। अहंकार होना स्वाभाविक है, अहंकार तो होगा ही होगा। क्यों होगा? क्योंकि भैया राजा है, तो राजा का अहंकार बहुत बड़ा अहंकार होता है। तो राजा ने कहा, मुझे जानते नहीं हो मैं कौन हूं? तो सुकरात ने कहा, देखो मुझे तो पता नहीं है आप कौन हैं, आप ही बता दें आप कौन हैं। तो सुकरात ने कहा, अरे अपने शिष्य को कि इधर तो आना, वो नक्शा लेकर तो आना। तो वो नक्शा लेकर आया पूरे विश्व का और कहा कि आप इसमें बता दो ना कहाँ है आपका राज्य, किस राज्य के राजा हुआ। अब वो जो राजा था वो देख के तो हक्का बक्का रह गया। अब कहाँ एक छोटा सा देश, उसका राजा, कि आप जहां हो इसमें थोड़ा सा मुझे बता दीजिए कहाँ हुआ। तो राजा को एकदम एकदम विवेक जग गया कि असलियत में मैं जिसको बहुत बड़ी चीज समझ रहा था, मैं हूं कहां, मैं कहीं हुई नहीं। एक बेकार की हवा हमने अपने अंदर बना रखी है अहंकार की, कि मेरे से सब होता है। लेकिन भगवान कह रहे हैं तुम यज्ञ के निमित्त कर्म करो, यज्ञ की तरह कर्म करो। जैसे आप जब हवन करते हो, उसमें आहुति डालते हो, तो जब आहुति पड़ती है तो वो ऐसा थोड़ी है कि औषधियों की आहुति है, तो उसकी जो हवा है वो केवल आप ही सूंघते हैं, आप ही इनहेल करते हैं और उसका असर आप पर ही होता है। वो तो चारों तरफ फैल जाता है, वो तो यज्ञ हो रहा है, उसमें केवल आपका नहीं है, वो तो पूरी आसपास के वातावरण पर उसका प्रभाव हो रहा है। तो यज्ञ का मतलब है जहां केवल मेरा नहीं, मेरा भी भला हो रहा है, लेकिन मैं अपने भले के आधार पर नहीं कर रहा हूं, वो तो सबकी भलाई वहां पर है। और जब सबकी भलाई होती है तो मेरी भलाई तो वहां पर आपे हो ही जाती है। यज्ञ के निमित्त अर्थात जहां पर अहंकार ना हो, और अहंकार यदि है तो आपका छोटे से छोटा कर्म बांध लेगा, जरा सा ख्याल बांध लेगा, जरा से शब्द बांध लेंगे। और ऐसे ही होता है। हमारे सारे झगड़े, घर के भी झगड़े देखे जाएं तो शब्दों पे तो खड़े हैं। हमने कुछ अहंकार से कह दिया था, उसने भी कुछ अहंकार से कह दिया, बस अहंकार अहंकार आपस में लड़ पड़े, शब्द निकल गए और द्वेष खड़ा हो गया, क्रोध खड़ा हो गया, झगड़े खड़े हो गए, विरोध खड़ा हो गया। तो शब्द एक कर्म दिया हमने अहंकार से और उसे इतनी बड़ी बात होती चली गई। एक शब्द अहंकार से निकला हुआ महाभारत युद्ध करा देता है। द्रौपदी ने कहा था इंद्रप्रस्थ में जब दुर्योधन को बुलाया था देखने के लिए कि देखो कितना अच्छा हमने भवन बनाया है, तो भवन बहुत ही अद्भुत तरीके से, उसकी जो कारीगरी थी वो बहुत ही अद्भुत तरीके से बनाई गई थी। जहां पानी था वहां लगता था कि पानी नहीं है, जहां कांच लगा हुआ था वो पत्थर ऐसे डाले गए थे। तो ऐसे ही एक जगह दुर्योधन जा रहा था, दुर्योधन को लगा कि यहां पर तो पत्थर है, तो उतर गया, वहां पर पानी था, उसके कपड़े भीग गए। उसके बाद जब वो आगे गया तो वहां पर पानी था, उसे लगा पत्थर है, वो उतर गया, वो पानी में गिर गया। तो द्रौपदी हंस पड़ी और कहा कि अंधे का पुत्र अंधा। तो एक शब्द इतना भयानक कर्म, महाभारत युद्ध उससे खड़ा हो गया कि एक शब्द जब हम देते हैं तो एक शब्द ही इतना बड़ा हो जाता है कि उसका मतलब वो कहां तक जाएगा हम कह नहीं सकते। तो आप यदि कर्म अहंकार के आधार पर करते हैं तो वो यज्ञ नहीं है, वो जरूर बांध लेगा। और भगवान कह रहे हैं कि यज्ञ के भाव से किए जाने वाले कर्मों के अतिरिक्त संसार के सभी कर्म बंधन में डालने वाले होते हैं, सारे बांध देंगे। और इसलिए हम बंधन में होते हैं, इसलिए बंधे हैं, इसलिए मन इतना भारी है, इसलिए इतनी उलझने हैं, इसलिए तनाव है। ये तनाव, ये उलझन, ये समस्या, ये बंधन का प्रतीक है। जब तनाव चले अंदर, दबाव चले अंदर, समस्याएं घट जाएं अंदर और जकड़ ले हमको, तो समझो कि बंधे हैं हम। और जब आराम में हो, प्रेम में हो, शांत हो, आनंद हो, ज्ञान में हो, तो समझे मुक्त हैं हम। तो हर कर्म मेरा ही कर्म मुझे बांध लेता है। इसलिए हे कुंती पुत्र, तू अनासक्त होकर यज्ञ के निमित्त अपना कर्म कर। अनासक्त हो जा, आसक्ति ना रख। हम आसक्ति पहले रख लेते हैं, कर्म तो बाद में करेंगे, आसक्ति पहले खड़ी है। कर्म करने से पहले खड़ी है, करते हुए खड़ी है, कर लेने के बाद खड़ी है, वो जाती ही नहीं है। व्यक्ति को याद है, यदि किसी ने एक रुपया का दान किसी को किया हो तो वो याद रखता है, वो लिख लेता है, वो नाम छपवा देता है, वो याद रखता है, क्योंकि आसक्ति वहां पर है। अनासक्त, अनासक्त, ऐसे अनासक्त क्राइस्ट कहते हैं कि एक हाथ से दो तो दूसरे हाथ को पता भी ना लगे कि दिया गया है कुछ। इतना अनासक्त कि पता ही नहीं है कि क्या हो रहा है, कितना कुछ हुआ है मेरे से, याद नहीं है। यहां तो हम एक एक चीज को याद कर लेते हैं। तो वो आसक्ति है और वो आसक्ति फिर हमें बांध लेती है। तो अनासक्त भाव से जब कर्म किए जाते हैं तो वह कर्म यज्ञ की तरह हो जाते हैं, वही कर्म मुक्ति की तरह हो जाते हैं। और ये कर्म योग की एक अनूठी व्याख्या है कि अनासक्त होकर कर्म करो, यज्ञ की तरह कर्म करो, सब कुछ करो।
घर का, परिवार का, समाज का, देश का, सब कुछ हो हमारे से, प्रकृति का, लेकिन आसक्ति कहीं ना हो, अनासक्त हो जाए। और जैसे ही अनासक्त होंगे, वो कर्म आप देखना, उसका जो फल है वो प्रेम है, शांति है, आनंद है, संतुष्टि है। जब जिन कर्मों के फल प्रेम होते हैं, जिन कर्मों के फल शांति होते हैं, जिन कर्मों के फल अनूठा एहसास होते हैं, फूल की तरह महक होती है जिन कर्मों के फलों में, समझो कि वो मुक्ति के वाले कर्म है, वो आनंददायक कर्म है। वहां पर अहंकार नहीं, वहां स्वार्थ नहीं, वहां इच्छा पूर्ति नहीं। वो तो कर्म करते हुए ही उसका फल बता देगा कि कर्म कौन सा हो रहा है। आगे भगवान थोड़ा और उसको गहराई से बताते हैं, क्योंकि जब भगवान किसी टॉपिक को छेड़ते हैं, किसी विषय को छेड़ते हैं, तो उसकी गहराई, पूरी गहराई तक जितना वो गहरे से गहरा उतर सकता है, उतना गहरे उतरकर समझाने की कोशिश कर रहे हैं कि शायद ऊपर के स्तर से समझ ना आए, गहराई से समझ में आ जाए, क्योंकि अर्जुन मूर्ख तो है नहीं, बुद्धिमान है। तो आगे और गहराई से बताते हुए कह रहे हैं कि सृष्टि के आरंभ में प्रजापति ने यज्ञ के साथ प्रजाओं को रचकर कहा, यज्ञ से तुम वृद्धि प्राप्त करो और यह यज्ञ तुम्हारी इच्छित कामना को पूरा करने वाला हो। जो शब्द यज्ञ हम बोलते हैं, असलियत में इसका सही शुद्ध उच्चारण यज्ञ होता है। इसमें ज और य जब मिल जाता है तो यज्ञ बन जाता है। तो भगवान कह रहे हैं कि सृष्टि के आरंभ में प्रजापति ने यज्ञ के साथ प्रजाओं को रचकर कहा, यज्ञ से तुम वृद्धि को प्राप्त करो। अब ये फाउंडेशन बता रहे हैं, पूरी सृष्टि में जो कर्म प्रारंभ हुए हैं, जहां से प्रारंभ हुए हैं, उस प्रारंभ का डीएनए क्या है, उसका आरंभ क्या है, और आरंभ में कौन सा निर्देश, कौन सा आदेश, कौन सा ऐसा वक्तव्य था जो प्रजापति ब्रह्मा के द्वारा समस्त प्रजाओं को दिया गया। वो ऐसी कौन सी बात है जो कान में फूंक दी गई, वो ऐसी कौन सी बात है जिसके कारण से आरंभ में, सृष्टि के आरंभ में जो कहा गया था वो आज तक चला आ रहा है। यदि हम देखें तो परमपिता परमात्मा प्रजापति ब्रह्मा ने जैसे ही सृष्टि की रचना की तो भगवान कह रहे हैं कि प्रजापति ने सब प्रजाओं को, अर्थात जो उसने रचना की वो उसकी प्रजा है। केवल मनुष्य प्रजा नहीं, जीव जंतु पशु पक्षी नदी पहाड़ जो भी कुछ बन गया वो सब परमात्मा की, उस ब्रह्मा की प्रजा है। तो उनके पूरी प्रकृति को, पूरी कायनात को ये कहा कि तुम यज्ञ के निमित्त कर्म करो। अर्थात पहले से ही ये कह दिया गया कि तुम दूसरों के लिए कर्म करना, बस करते जाना, करते जाना, ए वन साइडेड करना, यज्ञ की तरह करना। और यदि हम आज देखें तो सूरज हमसे क्या चाहता है, वो दे रहा है या ले रहा है? नदियाँ हमसे क्या कुछ हम दे रहे हैं या ले रहे हैं? हवाएँ दे रही हैं, जल दे रहा है, पेड़ देखो, पेड़ हमसे क्या माँगता है, वो तो दे रहा है, ऑक्सीजन लगातार दे रहा है। पूरी की पूरी प्रकृति को देखो तो वो यज्ञ की तरह कर्म में लिप्त है, पूरी तरह से सजग है, जागृत है। अनादि काल से लाखों व करोड़ों वर्ष हो गए हैं सृष्टि के आरंभ में, तब से एक बात जो कही गई पूरी प्रजाओं को, वो पूरी प्रजा उसी पर लगातार चलना प्रारंभ हो गया। और उसी पर लगातार चलते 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 वो आज तक पूरी प्रकृति को यदि आप देखें तो पूरी प्रकृति हमेशा देने में लगी रहती है। वो कभी भी लेना नहीं जानती, वो देना जानती है। और यदि यज्ञ की व्याख्या को हम समझना चाहें, सीखना चाहें, तो हमें प्रकृति से समझना होगा कि सूरज दे रहा है, दे रहा है, देता ही जा रहा है। आप थूको, गाली दो, आँख बंद कर लो, कुछ भी कर लो, लेकिन सूरज अपनी लगातार कृपा जो है वो बरसाए जा रहा है। वृक्षों को तुम जाओ, कुछ भी कहो, गाली दो, लेकिन वो लगातार फिर भी आपको ऑक्सीजन देंगे। उन्होंने अंदर से एक यज्ञ का भाव पक्का कर लिया है, क्योंकि परम पिता परमात्मा ने प्रारंभ से ही कह दिया था, और वो लगातार पेड़ बदलते गए, लेकिन वो जो डीएनए है लगातार वही ज्यों का त्यों चलता रहा है, मैसेज वही चल रहा है। एक बार आदेश जैसे हो जाता है, जैसे गवर्नमेंट ऑर्डर निकल जाते हैं, जियो निकल जाता है, तो उसके बाद वैसे ही लगातार नीचे तक उसका काम चलता रहता है। ऐसे ही पूरी सृष्टि के आरंभ में ब्रह्मा ने एक ऑर्डर निकाला था कि तुम यज्ञ के निमित्त कर्म करना, और उसी के अनुरूप पूरी प्रकृति यज्ञ के निमित्त कर्म कर रही है।
यज्ञ से तुम वृद्धि को प्राप्त करोगे। जब हम केवल देते हैं तो हमारा बढ़ता है। देना ही बढ़ाने की प्रक्रिया है। यदि ज्ञान को बढ़ाना चाहते हो तो ज्ञान को देना शुरू कर दीजिए, बांटना शुरू कर दीजिए, आपका ज्ञान बढ़ता चला जाएगा। विद्या को बढ़ाना चाहते हो तो विद्या को बांटना और देना शुरू कर दीजिए, आपकी विद्या बढ़ती चली जाएगी। किसी भी विद्या को, कोई भी विद्या हो, जितना आप उसका अभ्यास करते रहेंगे, बोलते रहेंगे, बताते रहेंगे, सिखाते रहेंगे, उतना सबसे पहले महत्वपूर्ण होगा कि आपका वो बढ़ता चला जाएगा। जो कर्म यज्ञ के निमित्त किया जा रहा है उसकी वृद्धि अपने आप होती चली जाएगी। जब हम केवल अपना स्वार्थ देखते हैं और केवल अपने अपने लिए करते हैं तो उतनी वृद्धि नहीं हो पाती। जब हम सबकी भलाई का भाव अंदर रखते हैं तो हमारी वृद्धि खुद ब खुद होने लगती है। जब हम उसकी भलाई का भाव, उसके लिए भलाई का भाव रखते हैं तो लौट कर भी वहीं से वो ही उसी रूप में प्रकट हो जाता है। तो भगवान कह रहे हैं कि यज्ञ से तुम वृद्धि को प्राप्त करो और यह यज्ञ तुम्हारी इच्छित कामनाओं को पूरा करने वाला हो। तो इच्छित कामनाएं हम बिना यज्ञ किए रखते हैं। यज्ञ तो किया नहीं, निस्वार्थ अनासक्त कर्म तो किया नहीं, लेकिन कामनाओं को पूरा करना चाहते हैं, इच्छाओं को पूरा करना चाहते हैं। एक पक्ष किया नहीं, पहला प्रारंभ जैसे करना था वैसा किया नहीं, लेकिन हम उसका रिजल्ट चाहते हैं कि जैसा मैं चाहता हूं वैसा हो। तो रिजल्ट वैसा हो नहीं सकता जैसा हम चाहते हैं, क्योंकि पहले यज्ञ करना पड़ेगा, उसके बाद में फिर वो जो इच्छा पूर्ति है, जो कामना पूर्ति है, वो पूरी प्रकृति करना प्रारंभ कर देगी। लेकिन केवल यदि हम अपना ही अपना, अपना ही अपना देखते रहें और फिर हमारी इच्छाएं थोड़ी पूरी होती हैं, इसलिए तो हर व्यक्ति दुखी है, उसकी इच्छा पूरी नहीं हो रही है, उसके दुख का कारण केवल इतना ही है, जो चाहता है वो पूरा नहीं हो रहा है। तो जो व्यक्ति जितनी इच्छाओं में ज्यादा रहता है वो उतना दुखी रहता है, क्योंकि इच्छाएं पूरी हो नहीं सकती, क्योंकि यज्ञ तो किया ही नहीं, केवल देने का भाव तो प्रकट हुआ ही नहीं है। तो पहले जैसे ही हम यज्ञ की तरह हम देंगे तो हमारी भी वृद्धि होनी शुरू हो जाएगी। लेकिन जैसे आप घर में देखें, आप घर के चार लोग हैं, आप उनका ध्यान रखें, वो आपका ध्यान रखने लगे, आपकी वृद्धि उसी में हो जाएगी, क्योंकि आप उनका ध्यान रख रहे हैं, क्योंकि यज्ञ की तरह कर्म हो रहा है। असलियत में एक बहुत ही महत्वपूर्ण जो कर्म योग का आधार है वो भगवान यहाँ समझा रहे हैं कि जो भी कर्म किया जा रहा है वो कर्म यज्ञ के निमित्त ही होना चाहिए, तो तुम्हारी इच्छाओं की पूर्ति हो जाए। अब इच्छाएं और कामनाएं कौन सी? यहां पर वो कामना नहीं कि आपने यज्ञ का भाव किया और बहुत बड़ी इच्छा कर ली। एक्चुअली जब यज्ञ का भाव होगा तो बहुत बड़ी इच्छा होगी ही नहीं, आपको केवल वही इच्छा होगी जिससे आपका पालन हो। लेकिन हम करते इतना है और सोचते हैं इतना। और जिसको कवि कहते हैं ना कि आयरन की चोरी करे, करे सुई का दान, छत पे चढ़ के देखता कितने के दूर विमान। आयरन मतलब एक जहाज, एक पूरा लोहे से बना हुआ बड़ा जहाज की चोरी कर ली एक तरफा, एक बहुत बड़ी चीज को इकट्ठा कर लिया चोरी करके एक तरफा, और दूसरी तरफ एक छोटी सी सुई को लेकर हमने दान कर दिया और कहा कि मैंने तो बहुत बड़ा दान किया, क्या बात है, अब तो भगवान का विमान जो है वो सब वो मुझे लेने आएगा, मैं सीधा स्वर्ग में जाऊंगा क्योंकि मैंने सुई का दान किया है। और छत पे चढ़ गया और छत पे देख रहा है आंख खोल खोल के कि अब विमान आए और अब विमान आए। तो पहला तो चोरी कर ली और उसके बाद दान कर दिया। और अक्सर यही होता है, जो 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 जहां पर ज्यादा चोरी कर लेते हैं उसके बाद उस धन को फिर वो दान करने में लगाते हैं। एक जगह पाप करते हैं, दूसरी जगह पुण्य करने में लगाते हैं, एक जगह लूट लेते हैं, दूसरी जगह देने में लगाते हैं। बस भगवान कह रहे हैं पहले यज्ञ करो, उसके बाद आपकी इच्छाओं की पूर्ति खुद ब खुद, कामनाओं की पूर्ति होने लगेगी। क्योंकि वो कामनाएं, यज्ञ का भाव यदि प्रकट हो गया तो वो कामनाएं ऐसी थोड़ी होंगी जो बहुत ही ज्यादा ऐसी हो, बिखरी हुई हो। यज्ञ के भाव ना होने से कामनाएं बिखर जाती हैं, इच्छाएं बिखर जाती हैं। फिर व्यक्ति अपनी चद्दर से पैर बाहर निकालने लगता है, वो प्रकृति के नियम के विरुद्ध इच्छाओं को करने लगता है। उसके बाद इसलिए व्यक्ति के अंदर दुख आ जाता है। लेकिन, लेकिन यदि यज्ञ का भाव जग गया, परोपकार का भाव जग गया, तो उसमें हमारे अंदर जो हमारी वृद्धि है वो खुद ब खुद निहित है ही है। और सारी कामनाएं, वही कामनाएं जो आप चाहते हो, छोटी, एक्चुअली कामनाएं कोई जीवन में ज्यादा होती नहीं है। जो आप वास्तविक रूप से देखो, जो आवश्यकताओं के रूप से देखो। दो रोटी खानी है सबको, दो तीन खा लोगे, चलो चार लगा लो, दिन में खा लोगे और फिर रात को भी तीन चार ही खा लोगे, और कितने खा। चलो किसी के पास एक सूखी सब्जी होगी, कोई एक थोड़ा एक तर सब्जी रख लेगा, एक थोड़ी दाल रख लेगा, एक दही रख लेगा, थोड़ा पैसा ज्यादा होगा तो चार पांच कटोरियां और आ जाएंगी, उससे ज्यादा तो कुछ नहीं होगा, थोड़ा सा बढ़ जाएगा उसमें। अच्छा, बिस्तर पे भी आपके पास यदि एक बिस्तर है रात को सोने के लिए, तो वो आवश्यकता काफी है। अब ऐसा थोड़ी है, अब इच्छाएं क्या है, मेरे पास बहुत बड़ा घर हो, मतलब ये इच्छा है कि मेरे पास दस बेडरूम का घर हो, यदि है तो आप रात को, ऐसा थोड़ी है कि यदि आप रात को आठ घंटे सो रहे हो तो पौन पौन घंटा हर बेडरूम में जाकर सोओगे कि नहीं ये तो सारा मेरे है ना, सारे बेडरूम को मैं यूज करूंगा रात भर। ऐसा थोड़ी होता है। रात को तो आप एक ही बिस्तर चाहिए, वही उतनी ही रोटी चाहिए। अच्छा, कपड़े आपके पास कितने भी क्यों ना हो, ऐसा थोड़ी है कि एक के ऊपर दूसरा कपड़ा फिर तीसरा कपड़ा डालकर आप घर से बाहर निकल जाओगे, देखो मेरे पास इतने सारे कपड़े। आवश्यकताएं उतनी ही हैं, लेकिन मेरी इच्छाओं इच्छाओं ने इतना ज्यादा पहाड़ खड़ा कर दिया है, वही इच्छाएं रुला देती हैं। और यदि यज्ञ का भाव खड़ा हो गया तो मेरी इच्छाएं वास्तविकता में जो आवश्यकताएं हैं वही रह जाएंगी और वो सारी इच्छाएं, वो सारी मनोकामनाएं पूरी होने लगेंगी, क्योंकि वो मनोकामनाएं यज्ञ के आधार पर खड़ी हैं, वो इच्छाएं यज्ञ के आधार पर खड़ी हैं, वो इच्छाएं किसी को दिखाने और अहंकार के आधार पर नहीं। भगवान फिर आगे ग्यारहवें श्लोक में थोड़ा और गहरे स्तर से बात कर रहे हैं और कह रहे हैं कि इस यज्ञ से तुम देवताओं को उन्नत करो और वे देवता तुमको उन्नत करेंगे। इस प्रकार एक दूसरे को उन्नत करते हुए तुम परम कल्याण को प्राप्त हो जाओ। यज्ञ के भाव से पहला है, यज्ञ का भाव ही लगातार चला रहा है, उसी को गहराई से और अलग-अलग तरीके से भगवान यहां पर बता रहे हैं। तो तुम देवताओं को उन्नत करो और देवता तुमको उन्नत करेंगे। अब ये देवता क्या है? देवता है वो एनर्जी जो पूरे ब्रह्मांड में फैली हुई है, बहुत पॉजिटिव एनर्जी, सकारात्मक ऊर्जा, जो क्रिएटिव फोर्स है, जो लगातार विकास कर रही है, उन्नति कर रही है, फैलाव कर रही है। उसी के कारण से तो ब्रह्मांड फैलता जा रहा है। वो जो ऊर्जा है जो सकारात्मक रूप से लगातार सक्रिय है पूरे ब्रह्मांड में, जैसे ही हम उस यज्ञ का भाव रखते हैं और उस यज्ञ के भाव से, उसी भाव के माध्यम से देवताओं का आह्वान करते हैं, उनकी पूजा करते हैं, अर्थात मेरे आसपास जितनी भी एनर्जी फील्ड है, जब हम उनके लिए पॉजिटिव भाव रखते हैं तो वो हमारे लिए पॉजिटिव भाव रखते हैं। क्योंकि हम अकेले तो कुछ नहीं कर सकते।
आपको तो मदद चाहिए, लेकिन वो मदद जो प्रकृति से हमें मिल रही है वो हमें दिखती नहीं, क्योंकि वो बहुत ही निराकार की मदद है, बहुत ही सूक्ष्म स्तर पर कायनात मेरी सपोर्ट में खड़ी होती है। वो साक्षात नहीं है, वो प्रत्यक्ष नहीं है, लेकिन वो परोक्ष रूप से है, अप्रत्यक्ष रूप से है। तो यदि हमारे अंदर शुद्ध भाव है, अच्छा भाव है, दिव्य भाव है, पवित्र भाव है, तो हमारे आसपास जो एनर्जी फील्ड है वो बहुत ही ऊंचे स्तर का होगा और उसी को वो जो एनर्जी है वही देवता है। और पूरे ब्रह्मांड में न जाने कितने रूप में सकारात्मक कार्य हो रहे हैं, वो सभी देवता अलग-अलग तरीके से अलग-अलग कार्यों में प्रवृत्त हैं और वो लगातार करते जा रहे हैं। इसलिए हम सूर्य को देवता कहते हैं, क्योंकि वो एनर्जी लगातार यज्ञ के निमित्त हमारा कार्य कर रही है। इसलिए हम सूर्य को अर्घ देते हैं, सूर्य नमस्कार करते हैं, सूर्य उपासना करते हैं, सूर्य भगवान के लिए उपवास और व्रत रखते हैं, मतलब उनके लिए हम अच्छा भाव रखते हैं। ऐसे ही पूरी प्रकृति चंद्रमा के लिए रखते हैं, वायु के लिए रखते हैं, जल के लिए रखते हैं। हम तो प्रकृति की पूजा करते हैं, हम तो नदी की पूजा करते हैं, पहाड़ की पूजा करते हैं, सभी की, पूरे के पूरी प्रकृति की हम पूजा करते हैं। यही तो भारतीय संस्कृति है। अर्थात वो सभी देवता जो पूरी प्रकृति में लगातार लगातार यज्ञ से भाव से डटे हुए हैं, उनके लिए हम ऊंचा भाव रखते हैं, हम उनके लिए अच्छा भाव रखते हैं, वो हमारे लिए अच्छा भाव रखते हैं। जब हम अपनी ऊर्जा को व्यवस्थित करके ऐसे रखते हैं तो वो पॉजिटिव एनर्जी फील्ड हमारे ऊपर लगातार बरसने लगता है और हमारी, हमारी और एक सुरक्षा कवच तैयार हो जाता है। वो सुरक्षा कवच हमारी देखभाल करता है, हमें झंझटों से बचाता है, मुसीबतों से बचाता है, कष्टों से बचाता है, दुखों से बचाता है, आपदाओं से बचाता है, और वो, वो जो कवच है वो काल मृत्यु से बचाता है, बहुत कुछ। इसलिए भारतीय परंपरा में इतनी पूजा पाठ क्यों हम करते हैं? क्योंकि वो जो एनर्जी फील्ड है, वो जो पॉजिटिविटी है, वो हमारी तरफ अट्रैक्ट हो जाए। भगवान कह रहे हैं देवताओं को, देवता का मतलब है वो अदृश्य शक्तियां जो चारों तरफ फैली। क्योंकि चारों तरफ हमारे यदि देखा जाए तो देवता अर्थात वो अदृश्य विशेष शक्तियां भी हैं, लेकिन हमारे चारों तरफ वो विध्वंसक शक्तियां भी हैं जो पूरी तरह से डिस्ट्रॉय करती, वो शक्तियां भी घूम रही, और जो सस्टेन कर रही हैं वो शक्तियां भी घूम रही। तो जो क्रिएट कर रही हैं वो भी शक्तियां हैं, जो यज्ञ से भाव से लगी हुई हैं वो शक्तियां भी हैं, जो लगातार विध्वंस कर रही हैं वो भी हैं। तो यदि हमारे अंदर विध्वंस का भाव आएगा, नेगेटिविटी थॉट्स आएंगे, तो नेगेटिविटी नेगेटिविटी को अट्रैक्ट करती है। फिर ब्रह्मांड में जो नेगेटिविटी है, नेगेटिव फोर्स है, जिसको दैत्य कहते हैं, वो हम अट्रैक्ट करने लगेंगे। और पूरे ब्रह्मांड से इकट्ठा होकर वो ऊर्जा जिसको हम ऑरा कहते हैं, वो सब डिस्टर्ब होने लगेगा, क्योंकि हमने ही उनका आह्वान किया है। आप जिसका आह्वान करेंगे वो प्रकट हो जाएगा। ये तो कल्प वृक्ष है। यदि आप पूरे ऊंचे भाव में रहेंगे तो कल्प वृक्ष से लौटकर वैसे ही आएगा, और यदि आप, आप गलत भाव से रहेंगे तो लौटकर वहां से वैसे ही आएगा, क्योंकि ये पूरी प्रकृति इको है। जैसे इको में क्या होता है कि आप पहाड़ पर चढ़ जाओ और जोर से बोलो तू, तो लौट कर जो आवाज आएगी वो तू आएगी, आप नहीं आएगी। कुएं में आप जोर से बोलो, वो लौट कर वही आवाज आएगी। जैसे एक बच्चा था, वो विद्यालय जाता गांव से दूसरी जगह पर जहां आश्रम में, तो वो रोज चलकर जाता, रास्ते में छोटा सा जंगल था। तो जब वो जाता, रोज जाता रोज आता, एक दिन बहुत ही प्रकृति शांत थी, तो उसके चलने की आवाज जब आई पत्तों पर वो चला बच्चा, तो उसे लगा कि शायद कोई और भी है आसपास। उसे ऐसा एहसास होने लगा। वो और चला तो आवाज और बढ़ी, वो थोड़ा दौड़ा तो आवाज और बढ़ी, तो आवाज बढ़ी तो उस बच्चे ने कहा कौन है? तो लौट के भी आवाज आई कौन है? तो बच्चे ने कहा मुझे मारोगे? तो वहां से भी वही आवाज आई। तो लौट के वही आवाज आने लगी। बच्चा डर गया कि यहां पर तो भूत है, भागा भागा घर पहुंचा, मां के पास पहुंचा और कहा मां मां आज तो बस बच के आ गया, आज न जाने कैसे कैसे मेरे पीछे तो भूत ही पड़ गए थे आज। तो मां ने कहा क्या हो गया बेटा? कहने लगे नहीं मां, वहां पर मैं, मुझे लगा कोई आवाज हो रही है, मैंने कहा मुझे मारोगे, तो वहां से भी आवाज आ रही है मुझे मारोगे। तो मां समझ गई ये तो इको हो रहा है, ये तो लौट के वही आवाज आ रही है। तो मां ने कहा कोई बात नहीं बेटा, कल को जाकर तो वहां पर बहुत प्रेम से बोलना, बहुत प्यार से बोलना, बहुत मीठे तरीके से बोलना। तो बच्चा डरता डरता जब अगले दिन पहुंचा तो वही फिर आवाज आई, तो बहुत प्रेम से बोला आप कौन है? तो वहां से भी आवाज आई आप कौन है? बच्चे ने कहा मैं तुमसे बहुत प्यार करता हूं। तो वहां से भी लौटकर वही आवाज आई मैं तुमसे बहुत प्यार करता हूं। तो जो बोले बच्चा बहुत खुश हो गया। मां के पास आया, मां से कहा मां आज तो बिल्कुल मां भूत नहीं थे, वो तो सब मेरे से बहुत प्यार से बात कर रहे थे। तो मां ने बच्चे को समझाया बेटा प्रकृति इको है, जो तुम बोलोगे लौट कर आएगी, जैसा भाव रखोगे वैसा उसका प्रभाव होगा। इच्छाएं यदि शुद्ध हैं, यदि अंदर भाव शुद्ध है, विचार शुद्ध है, तो पूरी प्रकृति आपके शुद्ध विचारों के कारण से वो जो प्योरिटी है वो आपकी तरफ पूरी तरह से बरसाने लगेगी। और उसी को कृपा कहते हैं। कृपा भी और कुछ नहीं, जब हम शुद्ध होते हैं तो जो महत्वपूर्ण शक्तियां हैं चारों तरफ देवताओं की, वो सब लगातार हमारे इर्द गिर्द हमारी संभाल करने लगते हैं। तो भगवान कह रहे हैं कि तुम देवताओं को उन्नत करो और देवता तुमको उन्नत करेंगे। तुम अपनी पॉजिटिविटी बाहर की तरफ रखो, प्रकृति की तरफ रखो, और प्रकृति अपनी पॉजिटिविटी तुम्हारी तरफ रखेगी। हम ही पेड़ का कटान करेंगे, हम ही जीव जंतु को मारेंगे, हम ही मारकर खाएंगे, हम ही हिंसा करेंगे, और फिर चाहते हैं कि वहां से लौटकर हमारे अंदर प्रेम भर जाए। इसलिए तो क्रोध बढ़ेगा, द्वेष बढ़ेगा, घृणा बढ़ेगी, उद्विग्नता बढ़ेगी, क्योंकि हमने ही ऊंचा भाव नहीं रखा, लौट कर वही भाव हमारे लिए अब आने लगा। एक दूसरे को उन्नत करते हुए तुम परम कल्याण को प्राप्त हो जाओ। तुम उनका ध्यान रखो, वो तुम्हारा ध्यान रखेंगे। ऐसे ही घर में भी तुम उनका ध्यान रखो, वो तुम्हारा ध्यान रखेंगे। ऐसे ही ऑफिस में भी है, तुम अच्छी तरह से काम करो, फिर अच्छा प्रमोशन होगा। तो बेहतर तरीके से जब तुम ध्यान रखने लगते हो तो बेहतर तरीके से लौट कर प्रकृति तुम्हारा ध्यान रखने लगती है। इसी तरह से अरस परस होते हुए हम परम कल्याण को प्राप्त हो जाते हैं। तो यहां भगवान प्रकृति के लिए हमारा क्या भाव हो, किस तरह से हम प्रकृति के साथ रहें, कैसे हम प्रकृति की संभाल करें, कैसे प्रकृति की पूजा करें, उसकी आराधना करें, उसका ध्यान दें, उसकी बात कर रहे हैं। क्योंकि यदि हमने उसका, हमने प्रकृति का संभाल नहीं किया तो प्रकृति हमारा संभाल कैसे करेगी। हम तो उसको अशुद्ध कर रहे हैं और हम चाहते हैं कि ऑक्सीजन शुद्ध होकर हमारे साथ आ जाए। हमने पॉल्यूटेड कर दिया है शहर, तो लौट कर फिर वैसा ही तो हम सांस लेंगे। हमने पेड़ काटे हैं, इसलिए तो सब कुछ, सब कुछ बिखर गया है, क्योंकि हमने उसको बिखेरा है। हमने कहा नहीं हम तो घर बनाएंगे, हम काटते गए, काटते गए, काटते गए, हत्याएं करते गए, करते गए, पूरी प्रकृति को ऐसा सोचा कि जैसे हम मालिक हैं और ये प्रकृति हमारी इस तरह से एक गुलाम है, दासी है, जैसा हम चाहें वैसा करें। प्रकृति तो अनादिकाल से चली आ रही है, ये शरीर तो अभी का था। प्रकृति के प्रति यदि ऊंचा भाव रखा जाएगा तो प्रकृति हमारी संभाल करेगी। और देखा जाए तो हमारा जीवन तो प्रकृति पे ही टिका हुआ है। आपकी जो सांस आती है, एक एक सांस उस प्रकृति पे टिकी है। हमारा जीवन पूरी तरह से मोहताज है उस प्रकृति का, पूरी तरह से बंधा हुआ है उस प्रकृति में। एक श्वास प्रकृति से ना आए, ऐसी जगह चले जाओ जहां पूरी तरह से एकदम श्वास ना आ रही हो, दम घुट जाएगा। तो प्रकृति जीवन दे रही है, उसके लिए हमारा भाव बहुत ऊंचा हो। तो भगवान यहां पर प्रकृति की पूजा की बात कर रहे हैं, उसकी आराधना की बात कर रहे हैं, उन एनर्जीज की बात कर रहे हैं जो पूरी प्रकृति में फैलकर उस प्रकृति को संभाल रही हैं, उनके लिए अच्छा भाव रखो, लौटकर वैसा ही भाव आएगा और तुम उनको उन्नति दो। तुम प्रकृति की संभाल करो, प्रकृति तुम्हारी संभाल करेगी। तो एक दूसरे की संभाल करते हुए परम कल्याण को प्राप्त हो जाएंगे।
आगे भगवान बारहवें श्लोक में कह रहे हैं कि यज्ञ से उन्नत होकर देवता तुम लोगों को इच्छित भोग प्रदान करते रहेंगे, लेकिन उनको अर्पण किए बिना जो मनुष्य उनके द्वारा दिए पदार्थों को स्वयं भोगता है वह चोर है। है उसका, लेकिन ये भाव ही नहीं किया कि उसका है। हमने तो ये कहा नहीं मेरा है। अब जो मेरा है समझो कि चोरी हो रही। इसलिए तो आप भारतीय संस्कृति में देखें तो जब हम खाना खाते हैं तो खाने का थोड़ा सा परोसा निकाल देते हैं, निकाल देते हैं कि ये चींटी का है, ये कुत्ते का है, ये कौवे का है, निकाल देते हैं ये अग्नि का है। पूरी प्रकृति को हम सूक्ष्म रूप में एक देने के भाव से, जैसे किसान भी जब खेती कर वहाँ से लेकर आता है पूरे की पूरी खेती, तो थोड़ा सा वहाँ फिर डाल देता है, क्योंकि वहीं से आया है, वहीं पर थोड़ा दे देता है। ऐसा नहीं कि वो सारा सारा भोगने का भाव जब हमारे अंदर आ जाता है तो हम चोर हो जाते हैं। है तो उसका, कह रहे हैं मेरा है। जैसे आपका कोई, आपका मोबाइल है, अब कोई दूसरा आके कहे अरे ये तो मेरा मोबाइल है, अब आप ये बताओ, और वो उठा के चल दे, तो आप कहोगे ना कैसा चोर है भैया, मेरा था तो उठा के चल दिया। अब है ये सब उसका और हम कहते हैं मेरा है, सारी प्रकृति तो उसकी है। अब यहाँ पर आकर कहते हैं ये घर मेरा है, ये मेरा है, ये मेरा है, ये मेरा है, और उस पर हम अपने बस कुंडली मार के बैठ जाते हैं। तो जब मैंने कहा मेरा है और यज्ञ का भाव आया ही नहीं, उसको अर्पण किया ही नहीं, अर्पण समर्पण का भाव प्रकट हो तो तुम भोगो, चोर नहीं है। लेकिन उसको भोगने का, आप भोग रहे और कह रहे हो मेरा है, ये कहो कि उसका है, मुझे मिला है, उसकी संभाल कर रहा हूँ, उसको समर्पण है, उसको अर्पित है, सब कुछ तेरा, तुझको अर्पण, क्या लागे मेरा। हम ये भजन गा तो लेते हैं कि तेरा तुझको अर्पण क्या लागे मेरा, लेकिन केवल ये गाने तक है, ये शब्द तक है, उसको जीवन में नहीं अपना पाते, उसको ये नहीं देख पाते कि सब उसी का है, मेरा नहीं है। ये मेरा ही तो समस्या का जड़ है, यही तो हमें चोर बना रहा है, यही तो हमें बाँध रहा है। मेरा नहीं, मैं, मैं यहाँ पर हूँ केवल संभाल के लिए, है उसका, मैं संभाल रहा हूँ।
वो ऐसे ही था ना कि एक माँ, एक दो बच्चे थे, करीब बीस साल का, एक बाईस साल का। तो वो जंगल में गए, पुरानी बात थी, लकड़ी काटने के लिए गए तो वहां पर कोई जहरीले सांप थे और वहीं लकड़ी काट रहे थे, दोनों को सांप ने काट लिया, दोनों ही मर गए। गांव वालों को पता लगा तो सब दोनों को लेकर आए। घर में माँ थी और जो पिता था वो कहीं बाहर शहर पर काम करने गया हुआ था, सुबह चला गया था। ये बच्चे करीब पहले प्रहर में ही सांप ने काट लिया था। तो अब दोनों बच्चों को, अब तो वो नहीं रहे, घर में ले आई, अंदर वाले कमरे में उनको लिटा दिया गया जमीन पर। माँ सोच रही थी कैसे करें, क्या करें, पिता आएंगे क्या कहूंगी, हम तो आपस में संभाल ही नहीं पाएंगे, कैसे होगा। उसने दोनों बच्चों के ऊपर चादर डाल दी थी। शाम को जब उसका पति लौट के आया तो पति से, पति ने कहा खाना लगाओ, तो खाना लगा दिया गया। और थोड़ा मायूस होकर बैठी थी, चूंकि अंदर से तो दुख होता ही है। तो पति से बोली कि एक बहुत ही बड़ी समस्या है, मैं समझ नहीं पा रही हूं, एक पहेली है, उलझ गई है, इसको सुलझा दीजिए। पति ने कहा हाँ बताओ। कि नहीं, हमारे जो पड़ोस में है वो करीब बीस साल पहले दूसरे शहर, दूसरे गांव चले गए थे, देश चले गए थे रहने के लिए यहाँ से छोड़कर, और वो मुझे दो हीरे दे गए थे और मैंने भी अच्छी तरह से उन्हें छुपा के रख दिया था। अब वो आज ही आई और कहने लगी कि मेरे हीरे वापस करो। तो अब मेरा मन कह रहा है कि मैं उसको वापस करूं या नहीं करूं, चूंकि वो तो मेरे हो गए, बीस साल से मैं उनका संभाल कर रही हूं, ध्यान रख रही हूं, कोई चोरी ना हो जाए, कोई ले ना जाए, डाका ना पड़ जाए, मेरे तो रोज संभाल होती है, रोज ध्यान बार बार जाता है कि कोई निकल ना जाए। तो पति कहता है जिसकी है अमानत उसको दे दे, यदि तू उसको नहीं देगी तो फिर वो सब जो है तेरे ऊपर भार रहेगा, तो ऐसा कर उसी को दे दे। उसने कहा ठीक है, तो ठीक है जैसी कहा। तो फिर वो पति को उठाकर अपने अंदर कमरे में लेकर कहा कि ये दो हीरे हैं, परमात्मा ने बीस साल पहले, बाईस साल पहले हमको दिए थे, अमानत थी परमात्मा की, आज ले लिए। एक ऊंचे भाव से ये प्रकट किया कि परमात्मा का है, मेरा नहीं, उसने दिया था, उसने ले लिया। तो जब ये भाव हमारे अंदर हो जाए कि उसका ही है, उसी से आया है और उसी में ही सब सब चला जाएगा, समा जाएगा, मेरा यहां कुछ भी नहीं है। तो जब ये भाव प्रकट होने लगता है ये भाव ऊंचा भाव है, ये यज्ञ का भाव है, तो वहीं पर कल्याण को हम प्राप्त होने लगते हैं, हमारे अंदर चोरी खत्म हो जाती है। नहीं तो जो मेरा नहीं है उसको हम संभालते रहते हैं, संभालते रहते हैं, संभालते रहते हैं। सिकंदर ने यही तो कहा, मर, मरने वाला था, बुलाया अपने मंत्री को, कहा मैंने तो विश्व जीता है, विश्व जीता है और देख रहा हूं कि शरीर कैसे, उसकी जो सामर्थ्य है, उसकी जो ताकत है, जो बल है, शक्ति है, वो सब कुछ ऐसे निकलती जा रही है। मेरा शरीर मेरे से छूटता जा रहा है। इतना बड़ा साम्राज्य, इतना हीरे मोती सब इकट्ठा किया है, लूटा है सब जगह से, किस काम का, सब बेकार है। तो ऐसा करना, जब मेरा जनाजा निकले तो मेरे हाथ बाहर निकाल देना, सबको पता लगना चाहिए कि सिकंदर जैसा सम्राट भी खाली हाथ जा रहा है। इसलिए जीवन में हम जिसको इकट्ठा करने में लगे रहते हैं, लगे रहते हैं, लगे रहते हैं, एक समय ऐसा आता है कि खाली हाथ चले जाते हैं, क्योंकि कफन में जेबें नहीं होती। तो जो खाली हाथ जाए हैं, हम क्यों यहां पर लगातार अपने आप को बांधे रखें, क्यों चोरी के भाव में रहें, क्यों इकट्ठा करते रहें लगातार, ये भी हो जाए, ये भी हो जाए, ये भी हो जाए, और हम कहें कि ये मेरा हो गया। भगवान कह रहे हैं जो मनुष्य उनके द्वारा दिए पदार्थों को स्वयं भोगता रहता है, बस मेरा मेरा मेरा, उनको वापस देने का भाव नहीं, वह चोर है। और यदि इस दृष्टिकोण से देखा जाए, यदि हम यज्ञ का भाव नहीं रखते तो चोर हैं। सूक्ष्म बहुत ही सटल तरीके से देखा जाए तो चोर हैं, क्योंकि प्रकृति परमात्मा की है और इसमें से एक छोटा सा हिस्सा हम कहते हैं मेरा है, है उसका कह रहे हैं मेरा, तो हम चोर हो जाते हैं। यही तो कारण है हम परमात्मा से दूर हो जाते हैं, और यही कारण है सारी उलझने हमारे जीवन में खड़ी रहती हैं, जो कि त्यों रहती हैं। तो यहां पर धीरे धीरे भगवान यज्ञ के उदाहरण से लेते हुए कर्म योग को बता रहे हैं कि कैसे पूरी प्रकृति, कैसे प्रजापति ब्रह्मा ने सृष्टि में सब प्रजाओं से कहा कि यज्ञ के निमित्त कर्म करना। फिर कैसे भगवान ने कहा कि देवता जो पूरी पूरी प्रकृति में एनर्जी फील्ड है, तो उन पर पॉजिटिविटी रखो, वो तुम्हारे पर ध्यान रखेंगे, तुम प्रकृति की संभाल करो, प्रकृति तुम्हारी संभाल करेगी। उसके बाद में फिर जो भी तुम भोगो, जो भी तुम्हें प्राप्त हो, जो भी प्राप्त हो, उसको पहले समर्पित तो कर दो, समर्पण तो कर दो, भगवान तेरा है, इसलिए भोग लगाते हैं।
आप कभी देखना, कोई भी ऋतु का पहला फल होता है तो भगवान के मंदिर में जाके हम भोग लगा देते हैं। नए कपड़े आते हैं, भगवान को पूरी तरह से टीका कर देते हैं। परंपरा तो यही है, नया अनाज हम भगवान के लिए रखते हैं, नए फल रखते हैं, सब कुछ जो भी नया आता है पहले हम भोग लगाते हैं। भोग का मतलब यही है कि उसको समर्पित करते हैं, समर्पण, समर्पण का भाव हमारे अंदर जगने लगता है। ये भाव नहीं होता कि मेरा है, ये भाव होता है कि सबका है। इसलिए जब हम घर में यज्ञ करते हैं और उसके बाद सबको खाना खिलाते हैं तो ये थोड़ी कि पहले खुद खा के बैठ गए, नहीं जी मेरे खाने का टाइम हो गया अब तुम अपना देख लो। पहले सबको पंगत में बैठाते हैं, सबको खिलाते हैं, उसके बाद खुद खाते हैं। अर्थात बाद पहले उनका ध्यान रखते हैं और फिर जब उनका पहले ध्यान रखते हैं, समर्पण के भाव से पूरी तरह से अर्पण करते हुए भोग करते हैं, तो हम चोर नहीं होते और नहीं तो हम चोर हो जाते। तो ये जो प्रक्रिया है, ये भगवान बहुत ही गहरे स्तर से इस बात को समझाने की कोशिश कर रहे हैं कि लगातार हमारे अंदर यज्ञ का भाव प्रकट होना चाहिए, प्रबल होना चाहिए। आपका कोई प्रश्न उठ रहा हो? हाँ, देवता। तो जो देवता मतलब हम किसको देवता मानते हैं? आप देखो ना, पूरी प्रकृति में हम सभी को देवता मानते हैं। हम पेड़ किसकी पूजा नहीं करते? हम पत्थर की पूजते हैं, हम नदी को पूजते हैं, हम तालाब को पूजते हैं, हम हर पेड़ को पूजते हैं, हम तुलसी को पूजते हैं, हम बरगद को पूजते हैं, हम पीपल को पूजते हैं। हम पूज रहे हैं, लगातार पूजा कर रहे हैं, लगातार हम प्रकृति को पूज रहे हैं, हम सूरज को पूज रहे हैं, चांद को पूज रहे हैं, तारों को पूज रहे हैं, हवा को पूज रहे हैं, जल को पूज रहे हैं, आकाश को पूज रहे हैं। लगातार हमारे अंदर वो भाव है, यही तो देवताओं का पूजन है। जिनसे शरीर चल रहा है, पांच तत्वों से बना है शरीर, पृथ्वी, जल, अग्नि, वायु, आकाश, उनकी तुम पूजा करो, पांच तत्व तुम्हारे अंदर पूरी तरह से व्यवस्थित हो जाएंगे। हम सूरज के सामने रहना नहीं चाहते। अब सूरज से हमें विटामिन डी थ्री मिलता है, अब हम अंदर ही अंदर रहते हैं। तो जब अंदर ही अंदर रहते हैं, हमने ही उसको नहीं पूजा, तो उसकी विटामिन डी थ्री जो सूरज की किरणों के माध्यम से शरीर को प्राप्त होकर हड्डियों को मजबूती दे रही थी, वो कैसे हम उन्नत कैसे हो सकते हैं, हम वृद्धि को प्राप्त कैसे हो सकते हैं? तुम सूर्य नमस्कार करो, सूर्य के सामने सूर्य स्नान करो, सूर्य को अर्पण करो, सूर्य को अर्घ दो, सूर्य के सामने रहो। इसलिए सुबह के समय सूर्य को अर्घ देने का विधान है कि विटामिन डी थ्री जो लगातार वहां से आ रहा है उसको आप धारण करो, आप उसका पूजन करो, वो आपका पूजन कर देंगे।
पूर्णिमा का दिन हम चांद को देखते हैं, उसकी शीतलता को देखते हैं, उसको पूजन करते हैं, तो हम उसका पूजन करते हैं, उसकी जो शीतलता का प्रभाव है, क्योंकि चंद्रमा और हमारा मन जो है वो पूरी तरह से जुड़े हुए हैं, तो हमारे मन पर सीधा उसका प्रभाव पड़ने लगता है। तो हम बाहर रखते हैं और उसका असर फिर बाहर का असर हमारे ऊपर आने लगता है। तो पूछ रहे हैं कि इच्छा पे कैसे काबू पाए? इच्छा पे काबू पाने की जरूरत नहीं है। यज्ञ का भाव बढ़ाते जाओ, इच्छाएं अपने आप कम होती जाए। देने का भाव बढ़ाओ, लेने का भाव अपने आप कम हो जाएगा। ये जो यज्ञ का भाव है, इसके अलावा इच्छाओं को देने देने का भाव, लगातार देने का भाव जब हमारे अंदर जगना प्रारंभ हो जाएगा तो आप पाएंगे इच्छाएं अपने आप कम होती जा रही हैं और सब पूरी हो तो रही है हमारी। ऐसी कौन सी है जो पूरी नहीं हो रही? लगातार सब इच्छाओं को हमारी पूरी हो रही, लेकिन इतनी इच्छाएं, इतनी इच्छाएं, इतनी इच्छा, अब आपको मैं तो मुझे प्रधानमंत्री बनना है जी देश का, अब इच्छा करके बैठ जाओ, उससे क्या हो जाएगा? तो ऐसी इच्छाएं हम लगातार शेख चिल्ली की तरह रखते हैं जिसका कोई कोई पार नहीं है। सब उल्टी सीधी बातें हमारा मन चलता रहता है। वो शेख चिल्ली था ना, वो चला जा रहा था, तो उसके मन में आया ना कि ये हो जाए, वो हो जाए, वो हो जाए, केवल ख्याल, केवल ख्याल की, और ऐसी इच्छाएं हम पाल लेते और कहते हैं पूरा कैसे होंगे। यज्ञ का भाव रखो, पवित्र भाव रखो, शुद्ध भाव रखो, आपकी इच्छाएं आपके अंदर से वही प्रकट होंगी जो आपकी जरूरत की होंगी। तो केवल भाव की शुद्ध करने की जरूरत है, इच्छाएं अपना आप शुद्ध होती चली जाएंगी। लेकिन यदि हम भाव शुद्ध रखना नहीं चाहें तो फिर इच्छा कैसे शुद्ध होगी? जी, प्रश्न थोड़ा लंबा जब हो जाता है तो आप पूछ लीजिए।
हेलो।
यस, हरिओम
गुरुजी, हरिओम गुरुजी। जी, अ, ऐसे।
हरिओम। तो ज्ञान का मतलब ये नहीं कि आपको धन, हाँ धन नहीं कमाना है, आप धन कमाएंगे, और जब ज्ञान हमारे अंदर बढ़ता चला जाता है ना, तो आपके जो काम है उस काम में बहुत परफेक्शन आने लगता है और धन आपका खुद ही बढ़ जाएगा। ज्ञान धन को कम नहीं करता, ज्ञान तो धन की वृद्धि करता है, आपका कल्याण करता है। भगवान यही तो कह रहे हैं आप अपने ज्ञान को बढ़ाते जाओ, क्लैरिटी बढ़ाती जाएगी। जब क्लैरिटी बढ़ती जाएगी तो बुद्धि खुलती चली जाएगी। जब बुद्धि खुलती चली जाएगी तो वहां पर पूरी तरह से सकारात्मक आप हो जाएंगे, फिर क्रिएटिव होने जाएंगे, फिर नया नया विचारधारा आपके अंदर आने लगेगी, क्योंकि ज्ञान अंदर आ गया। तो जब नया विचार आएगा, बुद्धि पूरी तरह से खुलेगी, आप लेटरल थिंकिंग करना शुरू कर देंगे, एक विषय को कई नजरिए से देखना शुरू कर देंगे, एक समस्या के समाधान के लिए बहुत ज्यादा आपके अंदर 360 डिग्री एंगल पर आप उसका ध्यान देना शुरू कर देंगे, क्योंकि बुद्धि का विस्तार हो गया है। तो धन तो अपने आप बढ़ जाएगा। जो, जो आध्यात्मिक है वो कभी भी भूखा नहीं रह सकता। आध्यात्मिक जो है उसके पास जितना चाहिए वो प्रकृति उसकी संभाल के लिए उतना दे ही देगी, कहीं ना कहीं कैसे ना कैसे उसके पास आएगा ही आएगा। आध्यात्मिक व्यक्ति गरीब नहीं होता। इसलिए ऐसा नहीं समझना कि आपको ज्ञान यदि प्राप्त हो तो शायद धन से हमें छुटकारा पाइए। नहीं, धन के प्रति जो आसक्ति है उस आसक्ति को छोड़ना है, धन को थोड़ी छोड़ना है। वो जो घर है उस घर में जो आसक्ति है उस आसक्ति को छोड़ना है, घर को थोड़ी छोड़ना है। हम आसक्ति नहीं छोड़ते, घर छोड़ते हैं। हम व्यापार नहीं छोड़, हम व्यापार के प्रति जो आसक्ति है वो तो छोड़ते नहीं, व्यापार छोड़ के बैठ जाते हैं। हम दुकान छोड़ के बैठ जाते हैं, आसक्ति जो की तू पड़ी रहती है। व्यापार, परिवार, दुकान जो की त्यों रहे, लेकिन आसक्ति को खत्म करना है। अब जो घर है ये थोड़ी कुछ कहता है कि मैं घर भला हमसे कोई आसक्ति रखे हुए, अब मोबाइल है वो आपसे आसक्ति रखे हुए या आप मोबाइल से आसक्ति रखे हुए, हम आसक्ति रखे हुए। ये वन साइडेड है, ये पलट कर नहीं आ रही है कि घर आपसे कहे नहीं मुझे, घर आपसे कहे नहीं भैया तुम यही रहना, तुम संन्यास क्यों ले रहे हो। कार आपसे थोड़ी कहती तुम मुझे क्यों बेच रहे हो। नहीं, आपके अंदर वन साइडेड आसक्ति है, उस आसक्ति को आप हटाकर जब ज्ञान पैदा होता है तो यह आसक्ति हट जाती है। और आसक्ति हटने के बाद जब अनासक्त होकर आप कर्म करते हैं तो वृद्धि को प्राप्त करते हैं, और यही वृद्धि आपको ऊंचाई पर ले जाती है। तो आपके ऑफिस के कार्यों में आपको और ऊंचाई पर ले जाएगी, हर स्तर पर आप और बेहतर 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 होते चले जाएंगे। क्योंकि थॉट्स जो उलझन थी, जैसे जब हम पतंग उड़ाते हैं ना तो डोर उलझ जाती है। अब जब डोर उलझ जाती है तो आप पतंग उड़ा नहीं सकते हो। उलझी हुई डोर में पतंग और ज्यादा ऊंचाई पर नहीं जा सकती, जितनी उड़ गई उतनी ही उड़ी रहेगी और धीरे धीरे आपको वो भी उतारनी पड़ेगी। यदि आपने डोर तोड़ी तो जो उड़ी थी वो भी चली जाएगी, क्योंकि उलझन पैदा हो गई है। मन में भी जब उलझने पैदा होती हैं तो व्यक्ति और ऊंचाई पर जा नहीं पाता, वो वहीं टिक जाता है, वहीं ठहर जाता है, हर स्तर पर वहीं ठहर जाएगा। लेकिन ज्ञान क्या करता है? वो जो उलझने हैं हमारे मन में, उन उलझनों को सुलझा देता है।
तो उलझन जो है वो सुलझन में बदल जाती है, और जैसे ही वो सुलझ जाती है, अब आप डोर सुलझ गई और पतंग को बढ़ाते जाओ बढ़ाते जाओ, फिर वो कितनी बढ़ा सकते हो आप, क्योंकि अब उलझन नहीं है। तो ऐसे ही ज्ञान के माध्यम से जब सारी उलझने निकल जाती हैं तो आप बताएँ जो आप काम करेंगे उसमें चार चांद लगने लगेंगे। आप स्वास्थ्य पे बेहतर तरीके से ध्यान देंगे, घर पर ध्यान देंगे, ऑफिस के कामों में ध्यान देंगे, सब रूप में आप अच्छे से अच्छे पेश होंगे, तो हर जगह वृद्धि अपने आप होती चली जाएगी। और यही भगवान कह रहे हैं। जी, इको जब हमारा मन शांत है, मन से ही चलता है, जो हम मन में रखते हैं वही बाहर उसका प्रभाव आने लगता है। ऐसा नहीं कि आपने बोला तो वैसा इको होगा, आपने अपशब्द दिए तो ही अपशब्द आएंगे। आप मन में भी यदि अपशब्द रखे हुए हैं, हिंसा रखे हुए हैं, क्रोध रखे हुए हैं, झल्लाहट रखे हुए हैं, तो जो सूक्ष्म प्रकृति है, जो वो देवता है, वो भी तो अति सूक्ष्म है और मन भी अति सूक्ष्म है, तो वो सीधा एकदम उसका प्रभाव बाहर पता चल जाता है, तो उसका फिर वैसा ही प्रभाव आने लगता है। तो जरूरी नहीं कि आपने कर्म किया बुरा तो उसका आपका बुरा फल आएगा, बल्कि यदि आपने सोचा अंदर भी आपके मन में भी वो रहा तो भी उसका फल वैसा ही आने वाला है। तो इको जो है वो फिजिकल लेवल पर, मेंटल लेवल पर, इमोशनल लेवल पर, जो जो भी हमारे स्तर हो सकते हैं, अगर आप स्पिरिचुअल लेवल पर चले जाएंगे तो पूरी प्रकृति जो है वो परमात्मा की तरह अनुभव होने लगेगी। जो जिस भाव में हम रहते हैं वही भाव बाहर प्रकट होने लगता है और उसी भाव का विकास और विस्तार होने लगता है। यदि आप प्रेम के भाव में आ जाओ तो ऐसा लगेगा कि जैसे पूरी प्रकृति प्रेम से भर गई। जैसे जब आप क्रोध में होते हैं तो आप सब पे गुस्सा करने लगते हैं, आप ढूंढ ढूंढ के गुस्सा करते हैं, गुस्सा करने की बात भी नहीं है, आप तब भी गुस्सा करते हैं, क्योंकि हमारे अंदर उस समय गुस्सा बढ़ा हुआ है। जो सामने आएगा उस पर गुस्सा ही होगा, जो गुस्सा हमारे अंदर बढ़ा हुआ है। यदि प्रेम बढ़ा है तो जो सामने आएगा उस पर प्रेम करेंगे, प्रकृति सामने आए तो उससे प्रेम करेंगे, जीव जंतु सामने है उससे प्रेम करेंगे। मेरे अंदर क्या है वही प्रकट होता है। केवल स्थूल रूप से जो प्रकट हो रहा है वही नहीं, बल्कि मन के स्तर पर जो भी हमारे अंदर चलता है वो भी इको है, लौटकर वही आएगा। इसलिए मन के अंदर शांति, प्रेम, आनंद, ज्ञान और सबकी भलाई का भाव, समता का भाव यदि हमारे अंदर है तो हमारे लिए वापस लौटकर कुएं में जैसा आप बोलोगे लौटकर फिर वैसा ही जरूर आएगा और वैसा ही आता है।
मेरे साथ बुरा ना हो जाए, बुरा ना हो जाए, ऐसा ना हो जाए, वैसा ना हो जाए, हम ऐसे सोचते रहते। वैसा होने वाला नहीं था, लेकिन हम लगातार सोच सोच के, सोच सोच के उसको वैसा प्रकट कर देते। यदि एक व्यक्ति ये सोचने लगे कि मुझे हृदय रोग तो नहीं, मुझे हृदय रोग तो नहीं, वो जो हृदय रोग है, जरा सा भी गैस ही बनी तो भी वो हार्ट पे चला जाएगा। वो लगातार सोचने लगे हार्ट डिजीज तो नहीं, टेस्ट कराया नहीं उसने, वो लगातार महीनों सालों हार्ट हार्ट सोचने लगे तो वो हार्ट पेशेंट हो जाएगा, क्योंकि उसने ही ऐसा आह्वान किया है। हम जैसा आह्वान करते हैं वैसा ही हो जाते हैं। मैं गरीब ना हो जाऊं, मेरी नौकरी ना चली जाए, मेरे ये ना हो जाए, मेरा वो ना हो जाए, सोचते रहेंगे, सोचते रहेंगे, सोचते रहेंगे, सोचते रहेंगे और फिर वैसा ही प्रकट हो जाएगा। यदि आप लिस्ट निकाल कर देखें तो आज तक हमारे साथ जो भी कुछ बुरा घटा है, जिसको आप बुरा कहते हैं, जो प्रकृति के नियम के विरुद्ध था, जो वो बहुत थोड़ा होगा, और वो भी इसलिए घटा क्योंकि हमने इतना नेगेटिव अपने आप को रखा था। यदि वो नेगेटिविटी हमारी होती ही ना, तो जितना घटा है वो भी ना घटता। वो घटा ही इसलिए है क्योंकि हमने ही आह्वान किया था। ये कल्प वृक्ष है, लौट कर आती हैं बातें। तो आज के लिए इतना ही रखते हैं। हरिओम।